चीन के बारे में आपकी क्या राय है?
हाँ जी। देखिए, ये मानना पड़ेगा कि साइकोलॉजिकली हम अपने आप को चीन के कंपैरिजन में वीक समझते हैं। ज़रूरत नहीं समझने की। हम भारत इतना बड़ा देश है, करना चाहे तो कुछ भी कर सकता है। और मैं तो कहता हूं इस स्थिति में चीन हमसे दस गुना पांच गुना बढ़ गया आगे, वो क्यों बढ़ा है? वो बढ़ा इसलिए है। मैं आपको बता रहा हूं, 59 में इंडियन से टीम गई स्पोर्ट्स की पाकिस्तान चाइन चीन में, वो चीन का इतना बुरा हाल था, इतनी बुरी कंडीशन थी, और आज चीन कहाँ है? हमको फिफ्टी बिलियन डॉलर तो ट्रेड सरप्लस हमारे साथ उनका। तो ये जब तक हम ये सोचते रहेंगे, अपना हीन भावना लेके चलते रहेंगे ना, तो हीन ही रहेंगे। तो कितने बड़े हों हमसे आज वो, कोई चिंता नहीं। और जब हम टक्कर लेंगे तभी हम आगे बढ़ेंगे। बड़े काम करने से आदमी बड़ा बनता है, नहीं तो छोटी दिमागदारी में रह जाएगा। तो पर बड़ी अच्छी बात यह है, अभी चीन और रशिया का टक्कर है। क्यों? चीन रूस को, चीन अमेरिका, रशिया, सॉरी, चीन अमेरिका का टक्कर है। तो अमेरिका कितने हाई कंडीशन नहीं जो पहले थी, तो अमेरिका चाहता है चीन को दबाया जाए, ऑस्ट्रेलिया चाहता है चीन को दबाया जाए। तो क्या कहते हैं, एनिमीज एनिमीज वंस फ्रेंड। तो चीन अमेरिका इंडिया की दोस्ती है, दुश्मनी है, उसको फ़ायदा उठा के हमें अमेरिका से सपोर्ट मिल रहा है। अमेरिका से हमें कोई, कोई नया प्यार, कोई नया लव रिलेशन शुरू नहीं हुआ है। तो इन चीज़ों को देखते हुए, और हमारी कॉम्पिटेंट लीडरशिप है, तो ये चीन को देखिए, लड़ाई में दोनों पलड़े बराबर नहीं होते हैं, एक बड़ा होता है एक छोटा होता है। डेविड एंड गोलायथ की लड़ाई भी ऐसी होती है, पर वो फिर भी शुरू होगा तो बड़ा अच्छा है, आगे बढ़े और इसको हम ले जाएं। तो आज जो ज़्यादा हैं, पर उनके पास जहाँ तक लड़ाई का सवाल है, देखिए जो 62 में जो हुआ army की लड़ाई, आजकल तो वो होने का चांस नहीं है। आजकल तो एरिया वॉरफेयर होता है। आजकल तो आप देखना पाँच साल के बाद, सात साल के बाद मिसाइल वॉरफेयर होगा, और missile AMD, anti missile defence important होगा। माने, और जो हमारे पास GSLV है, जो satellite launch vehicle, geo stationary satellite launch vehicle, बड़ा पावरफुल इंजन है, तो that is having double, double use, twin use technology है। एक तो लॉन्चिंग स्पेसक्राफ्ट, दूसरा लॉन्चिंग मिसाइल। अब जो ब्राह्मोस मिसाइल है, 4000 किलोमीटर का मात है उसका, यहां से ऑस्ट्रेलिया जा सकती है वो 10 मिनट में। तो इस टाइप का वॉर होने वाला है। तो जब इस टाइप का वॉर होगा, उसके लिए स्प्लिट सेकंड डिसीजन, आप इतना इलेक्ट्रॉनिक कैमरा से स्कैनिंग, इलेक्ट्रॉनिक इंस्ट्रूमेंट से स्कैनिंग कर रहे हैं कि before the missile is launched you should be able to attack. ये वो टाइम नहीं है कि तलवार निकालो वो सब। तो इसलिए ये है कि टेक्नोलॉजी बेस्ड वॉरफेयर में हम कमज़ोर नहीं हैं।
कुछ भी हो सकता है, पर हमें चुस्त दुरुस्त रहना पड़ेगा। और उसके तरीके में तहत मैं समझता हूँ सीडीएस जो है ये बहुत अच्छा स्टेप है। क्यों? उसके अंदर एक नया विंग भी खुला है डिफेंस फोर्स के अंदर। इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर तो बहुत पहले से था, साइबर वॉरफेयर, साइबर वॉरफेयर में जैसे मैंने 71 वॉर के बारे में बताया, प्रोपागेंडा भी करना पड़ता है। तो साइबर वॉरफेयर में कैसा है, army का क्या काम है, नेवी का क्या काम है, आपके रिसोर्सेज बचे रहें और उनके resources deny them the use of those resources. तो उनका IT down हो जाए, उनका जीपीएस डाउन हो जाए, उनकी सेट, उनकी शिप्स नहीं चल सकती। तो ये मुकाबला अच्छा होगा, आगे होगा। तो यही इसी में है कि मुश्किल काम में रंग लाती ही ना पत्थर में घिस जाने के बाद, इस मुश्किल मंथन के अंदर ही इंडिया आगे आएगा।